rajivschooling में आप सबका स्वागत है। आज हम सब जानेंगे half-life period के बारे में, नहीं अर्ध आयु का क्या होता है, अर्ध आयु के बारे में जानेंगे। तो देखिए, अर्ध आयु क्या होता है कि कोई भी तत्व होता है या कोई भी पदार्थ है, उसकी कितनी एज है उसकी हमारी अर्धायु से जानकारी प्राप्त होती है। इसको हम निकालेंगे भी और इसके बारे में फॉर्मूले की भी हम जानकारी रखेंगे कि अर्धायु क्या होता है। तो कह सकते हैं कि जितने समय में कोई भी रेडियो एक्टिव तत्व, जितने समय में कोई भी रेडियो एक्टिव तत्व अपने प्रारंभिक मात्रा का आधा विघटित हो जाता है। क्या होता है कि जितने समय में कोई रेडियो एक्टिव तत्व अपने प्रारंभिक मात्रा का आधा विघटित हो जाता है तो वह समय उस रेडियो एक्टिव तत्व का अर्धायु काल कहलाता है। क्या होता है कि वो जितने समय में कोई रेडियो एक्टिव तत्व, जितने समय में कोई भी रेडियो एक्टिव तत्व अपने प्रारंभिक मात्रा का आधा विघटित हो जाता है तो वह समय उस रेडियो एक्टिव तत्व का अर्धायु काल कहलाता है। और अर्धायु काल जो होता है उसको हम टी हाफ से भी क्या करते हैं, डिनोट किया जाता है। अर्धायु काल को किसे प्रदर्शित करते हैं, टी हाफ से हमें प्रदर्शित किया जाता है, डिनोट किया जाता है अर्धायु काल से। और अर्धायु काल जो होता है भिन्न भिन्न रेडियो एक्टिव तत्वों का अर्धायु काल भिन्न भिन्न होता है। जितने भी रेडियो एक्टिव तत्व होते हैं सबका अर्धायु काल क्या होता है, अलग अलग होता है, क्योंकि भिन्न भिन्न रेडियो एक्टिव तत्व का अर्धायु काल भिन्न भिन्न होता है। और किसी भी पदार्थ का जो रेडियो एक्टिव पदार्थ है, किसी भी रेडियो एक्टिव पदार्थ का अर्धायु काल जो होता है उस पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करता है, न कि उस पदार्थ की मात्राएं पर। रेडियो एक्टिव पदार्थ की जो अर्धायु काल होता है उस पदार्थ की मात्रा पर डिपेंड नहीं करता कि वो मात्रा में कितना क्वांटिटी में है, वो ये डिपेंड करता है कि वो पदार्थ क्या है और उस पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करता है। किसी भी पदार्थ का अर्धायु काल उस पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करता है, न कि उस पदार्थ की मात्रा पर डिपेंड करता है। अर्धायु काल को टी हाफ से प्रदर्शित करते हैं। अर्धायु काल क्या होता है कि जितने समय में कोई भी रेडियो एक्टिव तत्व, जितने समय में कोई भी रेडियो एक्टिव तत्व अपने प्रारंभिक मात्रा का आधा विघटित हो जाए। मान लेते हैं एक रेडियो एक्टिव तत्व है और इसको विघटित होने में पाँच साल लगता है और आज इसका इसका दाम मान लेते हैं पाँच के जी हो या जितनी भी इसकी मात्राएं हो, और ये आधा विघटित होने में जितना भी समय लगता है वही उसका अर्धायु काल होता है। अर्धायु काल नहीं मतलब होता है कि half-life period, कि वो जितने समय में कोई भी रेडियो एक्टिव तत्व, जितने समय में कोई भी रेडियो एक्टिव तत्व अपने प्रारंभिक मात्रा का आधा विघटित हो जाता है वह समय उस रेडियो एक्टिव तत्व का अर्धायु काल कहलाता है। और अर्धायु काल टी हाफ होता है और अर्धायु काल टी हाफ इक्वल होता है जो ये होता है zero point six nine eight अपन में के होता है। अर्धायु काल बराबर क्या होता है कि अर्धायु काल टी हाफ इक्वल होता है zero point six nine eight अपन में के होता है। और कह सकते हैं कि एन अर्धायु बाद।
एन अर्ध आयु के बाद, एन अर्ध आयु के बाद उस पदार्थ की शेष मात्रा, उस पदार्थ की शेष मात्रा, शेष मात्रा जो होता है, शेष मात्रा को निकालते हैं तो शेष मात्रा एन इक्वल होता है N naught into one half के पावर एन हो जाएगा। अगर टाइम पीरियड निकालता है कि रेडियो एक्टिव विघटन में कुल लगा समय कितना होता है तो ये लिख देंगे रेडियो एक्टिव विघटन में टन में लगा कुल समय, लगा कुल समय क्या होता है, कुल समय टी इक्वल होता है N into T half. Radio विघटन में लगा कुल समय टी इक्वल क्या होता है, एन इंटू टी हाफ होता है। और शेष आयु की मात्रा क्या होता है, शेष आयु की मात्रा, शेष आयु की जो मात्रा होती है एन इक्वल होता है एन नॉट इंटू हाफ के पावर एन। अर्ध आयु काल जो होता है, अर्ध आयु काल टी हाफ इक्वल होता है zero point six into zero point six nine eight अपन में के स्थिरांक होता है, जहां एन नॉट क्या है, पदार्थ की मात्रा की मात्रा क्या है, एन नॉट क्या है, पदार्थ की मात्रा, एन क्या है, विघटन के बाद पदार्थ की शेष मात्रा, अभी हम लोग लिखे ना, एन क्या है, विघटन के बाद के बाद पदार्थ की शेष मात्रा, एन क्या है, विघटन के बाद पदार्थ की शेष मात्रा, और स्मॉल एन क्या है, अर्ध आयु के अंतरालों की संख्या, क्या है, अर्ध आयु के अंतरालों की संख्या, और टी हाफ अर्ध आयु काल है। टी हाफ क्या है, अर्ध आयु काल है। तो अर्ध आयु काल क्या होता है कि जितने भी समय में कोई रेडियोएक्टिव तत्व जो होता है अपने प्रारंभिक मात्रा का आधा विघटित हो जाए तो वह समय उस रेडियोएक्टिव तत्व का अर्धायु काल कहलाता है। अर्धायु काल को टी हाफ से डिनोट करते हैं और टी हाफ इक्वल होता है zero point six nine eight अपन में के, जहां पर के क्या स्थिरांक है उस पदार्थ का।
अब देखेंगे average life of period. Average life of period क्या होता है कि औसत आयु। औसत आयु क्या होता है कि जितने भी समय में, जितने समय में कोई रेडियो एक्टिव तत्व, जितने समय में कोई रेडियो एक्टिव तत्व पूर्ण रूप से विघटित हो जाए, वह समय जितने में कोई रेडियो एक्टिव तत्व पूर्ण रूप से विघटित हो, विघटित हो जाए तो वह समय उस रेडियो एक्टिव तत्व का average life period कहलाता है, औसत आयु कहलाता है। नहीं कह सकते हैं जितने समय में कोई रेडियो एक्टिव तत्व पूर्ण रूप से विघटित होता है वह समय उस तत्व का औसत आयु काल कहलाता है। वह समय उस रेडियो एक्टिव तत्व का औसत आयु कहलाता है। जितने समय में कोई रेडियो एक्टिव तत्व, जितने समय में कोई रेडियो एक्टिव तत्व पूर्ण रूप से विघटित होता है वह समय उस तत्व का औसत आयु काल कहलाता है। रेडियोएक्टिव पदार्थ का औसत आयु जो होता है, रेडियोएक्टिव पदार्थ का औसत आयु जो होता है, विघटन स्थिरांक जो होता है, विघटन स्थिरांक जो होता है इसका व्युत्क्रम अनुपाती होता है। औसत आयु टी जो है ये व्युत्क्रमानुपाती होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है किसका, विघटन स्थिरांक का। यानी कह सकते हैं टी व्युत्क्रमानुपाती जो होता है विघटन स्थिरांक का, ये हटेगा तो हो जाएगा वन अपन में के हो जाएगा। अब जानते हैं टी क्या है, के हो गया। अब इसकी जगह पर हम लिख देते हैं टी हाफ इक्वल हो जाएगा zero point six nine three अपन में के, ये हमारा अर्धायु काल होता है। यहाँ से अगर के का वैल्यू हम निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, के इक्वल हो जाएगा zero point six nine three अपन में टी हाफ। इसका वैल्यू हम यहाँ पर पुट कर देते हैं तो टी इक्वल क्या होगा, इसमें पुट करेंगे तो टी इक्वल पुट कर देंगे तो क्या हो जाएगा, टी, टी इक्वल हो जाएगा टी हाफ अपन में zero point six nine three, क्या हो जाएगा zero point six nine three. यहाँ पर रख देंगे तो ये हमारा नीचे वाला पार्ट ऊपर चल जाएगा, ऊपर वाला पार्ट हमारा नीचे आ जाएगा। टी इक्वल हो जाएगा टी हाफ अपन में zero point six nine three. अब टी बराबर यही होता है अर्धायु काल, टी हाफ अपन में zero point six nine three. अब zero point six nine three से अगर हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं टी इक्वल वन अपन में zero point six nine three into T half, one में अगर डिवाइड कर देंगे तो ये हो जाएगा हमारा one point four four into T half. तो औसत आयु काल जो होता है one point four four into T half होता है।
किसी तत्व का औसत आयु काल जो होता है one point four four into T half होता है। औसत आयु किसे कहते हैं कि जितने समय में कोई भी रेडियो एक्टिव तत्व पूर्ण रूप से विघटित होता है वह समय उस तत्व का औसत आयु कहलाता है। औसत आयु को टी से प्रदर्शित करते हैं और टी इक्वल औसत आयु इक्वल होता है one point four four into T half, यानी अर्ध आयु काल में वन पॉइंट फोर फोर का अगर मल्टीपल कर देते हैं तो हमारा औसत आयु क्या होता है, यहाँ से प्राप्त हो जाता है।